सारा देश इस ताइम CA, NRC, NPR इसने ये कहा, उसने ये कहा नागरिक्ता साबित करनी पड़ेगी क्यूं? इससे किसका फाइदा हो रहा है? इससे देश आगे कैसे बढ़ेगा मेरी तो ये समझ के बाहर है एक ये मैं TV डिबेट्स में भी देखता हूँ और कई बार कई लोग ये कह रहे हैं अभी तो NRC का ड्राफ्टी नहीं आया, NRC तो होने ही नहीं वाला अध्यक्ष मौदे 20 जून 2019 को राश्ट्रपती श्री कोविंद जी ने दोनों सद्नों को जो जॉइंट एड्रिस किया था उसमें उन्होंने साफ साफ कह था उन्हीं के शब्द मैं इस्तिमाल कर रहा हूँ मेरी सरकार ने ये तै कि NRC को प्राथमिक्टा के आधार पे अमल मिलाया जाएगा तो राश्ट्रपती तो इस देश के सर्वच ऑथारिटी है अगर राश्ट्रपती ने कहा है कि NRC को लागू किया जाएगा तो NRC को लागू किया जाएगा हमारे देश के मानिय ग्रहमंत्री जी ने 10 दिसंबर को संसद के अंदर स्टेट्मेंट दिया था हम इस पर उन्ही के शब्द में इस्तिमाल कर रहा हूँ 10 दिसंबर को मानिय ग्रहमंत्री जी ने संसद में कहा था हम इस पर बिल्कुल साफ हैं कि NRC तो इस देश में होकर रहेगा राश्टपती जी ने कह दिया मानिय ग्रहमंत्री जी ने कह दिया तो फिर बचा क्या अब ये कि बचे रहे हैं वही C.A. अलग है N.P.R. अलग है NRC अलग है आपके कहने से तो नहीं होगा ना अभी डिप्टी सीम साब ने बड़े अच्छे से एक्स्प्लेइन कर दिया कि कानून के अंदर किस तरह से ये सारे कानून एक दूसरे से इनका रिष्टा है N.P.R. तो 2010 में भी हुआ था तब तो कोई अफरा तफरी नहीं बची N.P.R. तो इनी की सरकार ने 2015 में आने के बाद भी किया था तब तो अफरा तफरी नहीं बची अब अफरा तफरी क्यों मच रही है अब अफरा तफरी इसलिए मच रही है क्योंकि मानिया ग्रहमंत्री जीने खुद समझाया है और उनी के शब्दें उन्होंने कहा कि क्रोनोलोजी समझने की कोशिश कीजिए ये उनके शब्दें पहले C.E. आएगा फिर N.P.R. आएगा और फिर N.R.C. आएगा उन्होंने खुद कहा है मानिया ग्रहमंत्री जीने कि तीनों चीज़े इंटरलिंग दें हम नहीं कह रहे हैं मैं आज एक एक शब्द वो बोलूँगा जो केंदर सरकार की किसी ना किसी आथारिटी ने कही या कानून में लिखी हुई है अब लोगों के अंदर चिंता इसलिए है कि इस पिछले पांच साल के दोरान लोगों ने आसाम के अंदर डिटेंशन सेंटर में क्या हुआ आसाम में N.R.C. हुआ आसाम में N.R.C. होने के बाद 19 लाख लोगों को सिटिजन नहीं हैं ये गोशिट कर दिया गया और उनको डिटेंशन सेंटर में भीज दिया गया उनको जेल में भीज दिया गया और उन जेल में उन लोगों का क्या हाल हुआ यह सारे देश ने देखा इसलिए अब देश के अंदर इस बात को लेके चिंता है कि कहीं मेरा नाम भी तो अनर्सी में इसे गायब नहीं हो जाएगा कहीं मैं भी तो डिटेंशन सेंटर में नहीं चला जाओंगा अब इसका प्रोसेस क्या है इसका प्रोसेस ये है कि ये सेंट्रल गौर्वर्मेंट का कोई नो कई अफसर आपके घर आएगा आपको कहा जाएगा जैसे अभी उपमुख्यमंत्री जी ने कहा कि आप अपनी नागरिक्ता साबित कीजिए आप अपने कागस दिखाएए अगर आप अपने कागस दिखा दोगे तो चाहे आप हिंदू हो चाहे आप मुसल्मान हो चाहे आप किसी भी धरम के हो आप नागरिक हो गए और अगर आप कागस नहीं दिखा पाओगे तो अगर आप मुसलमान हो तो आप सीधे डिटेंशन सेंटर में जाओगे और अगर आप हिंदु हो तो आपसे ऊचा जाएगा पाकिस्तान से आये हो अगर आप कहोगे हाँ पाकिस्तान से आया हूं तो आपके सारे कागस बना देंगे आप से कुछ नहीं पूछा जाएगा आपको नागरिकता दे दी जाएगी अगर आप कोगे नहीं मैं हिंदुस्तान में पैदा हुआ हिंदू तो कहेंगे आपके कागज नहीं बनाएंगे आपको डिटेंशन सेंटर में भीज दिया जाएगा बताओ भारत के हिंदू ने क्या को ये कहा जा रहा है जिसके पास कागज नहीं होगा और अधिक्तर के लोगों ने अजादी के लिए लड़ाई की थी उन्होंने सपने में नहीं सोचा था सकतर साल के बाद ऐसा टाइम आएगा जब देश की सरकार कहेगी जब रस्ती कहेगी बोलो तुम पाकिस्तानी हो नहीं तो तुमको डिटेंशन सेंटर में बेजेंगे जो जो बोल देगा मै पाकिस्तानी हूं उसको नागरिक्ता दे दी जाएगी जो कहेगा ना मैं हिंदुस्तानी हूं लेकिन में पस कागज नहीं है उसको डिटेंशन सेंटर में भेज देंगे ये कैसा कानून है एक गलत फहमी फैली हुई है बहुत लोगों मैं जब बात करता हूं लोग कहते हैं कि मैं सपश्ट कर दूं कि एनर्सी में धरम के अधार पे कोई कारिवाई नहीं होगी इस देश में जो कोई भी एनर्सी के तहट इस देश का सिटिजन नहीं पाया जाएगा उसे इस देश से निकाल दिया जाएगा तो एनर्सी सिर्फ मुस्लिम के लिए है ये कहना ठीक नहीं है ये ग्रैम अंतरी जी कह रहे हैं वो खुदी कह रहे हैं कि हिंदूों के खिलाफ भी है मुसल्मानों के खिलाफ तो जो जो हिंदू इस गलत फहमी में हैं कि उन लोगों को इसके अंदर सिटिजन अगर उनके प नागरिक्ता मिलेगी जो ये लिखके देंगे जो ये नहीं लिखके देंगे मैं एफिडेविट नहीं देंगे कि मैं पाकिस्तानी नहीं हूँ उनको नागरिक्ता नहीं मिलने वाली ये कहा जा रहा है कि डॉक्यूमेंट्स नहीं मांगे जाएंगे कल मैंने मानिय ग्रहमंत्रीजे का बयान सुना पार्लेमेंट के अंदर पार्लेमेंट में उन्होंने साफ कर दिया NPR के तहट जो NPR की एक्सरसाइज शुरू हो रही है एक अप्रेल से उसमें डॉक्यूमेंट्स नहीं मांगे जाएंगे उन्होंने ये नहीं कहा कि NRC में डॉक्यूमेंट्स नहीं मांगे जाएंगे NPR में डॉक्यूमेंट्स नहीं मांगे जाएंगे उस information के आधार पे बाद में NRC होगा तो कई लोग ये कह रहें जी NRC का draft तो आ जाने दो बाई साथ जब चिडिया चुप गई खेत वो क्या कावत है अब पच्ताए होत क्या जब चिडिया चुप गई खेत अगर अभी NPR हो गया तो उसके बाद कुछ नहीं बचेगा फिर फिर तो NRC होके रहेगा NRC तो हो नहीं है राश्टपती जी ने कहा दिया NRC होगा ग्रहमंत्री ने कहा दिया NRC होगा NRC तो हो गई होगा और NRC कैसा होगा वो इस किताब में लिखा हुआ है तो अब इसमें कोई दो रहा है नहीं बची है तो डॉक्यूमेंट्स तो कल का उनका जो स्टेटमेंट है उन्होंने काया कि NPR में डॉक्यूमेंट्स नहीं मांगे जाएंगे उन्होंने ये नहीं कहा NRC में डॉक्यूमेंट्स नहीं मांगे जाएंगे और NRC में कौन से डॉक्यूमेंट्स मांगे जाएंगे ये भी ग्रहमंत्री जी का स्टेट्मेंट है 17 दिसंबर को अमिट शाजी ने टाइम्जनाओ को इंट्रिव्यू दिया था टाइम्जनाओ की इंट्रिव्यू करने वाली ने पूछा उन से क्या आधार कार्ड माना जाएगा क्या वोटर कार्ड माना जाएगा उन्होंने का आधार वोटर कार्ड से नागरिक्ता तै नहीं होती है जी आधार का अलग परपस होता है ये डॉक्यूमेंट्स नहीं माने जाएंगे documents कौन से माने जाएंगे वो अभी DIPTCM साब ने बता दिया केवल और केवल A की document माना जाएगा किसी भी सरकारी एजंसी द्वारा जारी किया गया birth certificate जनम प्रमान पत्र किसी भी सरकारी एजंसी द्वारा सर्व स्कूल वाला school living certificate होता था वो नहीं चलेगा municipality का चलेगा या पंचायत का चलेगा इसके अलावा कोई नहीं चलेगा मेरे पास भी नहीं है मेरे पास भी नहीं है दिल्ली के मुख्य मंतरी के पास भी जनम प्रमान पत्र नहीं है थापित करने के लिए मैंने आद सवेरे अपनी बीवी से पूछा मेरी बीवी के पास भी नहीं है मेरे माबाप के पास भी नहीं है हमारे घर में छे आदमी है मैं मेरी धरम पत्नी मेरे माता पिता और मेरे दोनों बच्चे बच्चों के हैं बच्चे दिली में पैदा हुए थे पूरे परिवार को detention center में भेज दिया जाएगा मदी जी के पास नहीं है अभी इनों ना बताया क्या है सतिंदर जहां शहता इ clay के वास इन updated यपाल जी आपके बस है है कौत्व जी आपके बास है इम्रान खान है के लांश जी पूरी Cabinet के पास नहीं है पूरी Cabinet क्या पूरी दिली की Cabinet detention सेंटर में जाएगी आप से पूछना जाता हूंँ स्पीकर साफ आपके पास अगर लुए पास उनके पास वाजपीजी के बाहन से है पूरे मेरे हमारे इतने विधायक जिसके पास है एकनट इमानदारी से कल मैं रागव से पूछा था इसके पास है बता रहा था किसी जिसके पास है विपक्ष समेथ जिसके पास सरकार द्वारा जारी किया गया जनम प्रमानपत्त्र है अपनी नागरिक्ता साबित करने के लिए जरा हाथ खड़ा कर दो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो ए दस वो नहीं चलेगा वो नहीं चलेगा वो नहीं चलेगा वो नहीं चलेगा कि सतर लोगों की विधान सभा में 61 लोगों के पास जनम प्रमान पत्र नहीं हैं साबित करने के लिए कि हम इस देश के नागरिक हैं केवल नौ लोगों के पास वो जनम प्रमान पत्र है अब मैं इन में से पूछना चाहता हूं जब आपके घर में आएंगे आपसे पूछेंगे आपके पास कागज नहीं होगा आप में से कितने लोग एफिडेविट देने को त्यार है कि आप पाकिस्तान से आए हो अध्याट्ष मौद है मर जाएंगे कट जाएंगे मिट जाएंगे देश के साथ गद्दारी नहीं यह जो यह जो कह रहे हैं कि बोलो पाकिस्तानी हो तभी आपको नागरिकता देंगे द्यक्ष मौद है पूरी जिंदिगी डिटेंशन सेंटर में बिता देंगे देश के साथ गद्दारी नहीं करेंगे किसी भी आगे और यह के विल मैंने कह रहा है मेरे देश का एक एक नागरिक हमारे देश का भारत का एक एक नागरिक कट जाएगा मर जाएगा लेकिन भारत के साथ गदारी नहीं करेगा कोई बहुत अध्यक्ष मौदे मैं चैलेंज करता हूँ यूनियन कैबिनेट में पूछ लो कितनों के पास है पारलेमेंट वालों से पूछ लो कितनों के पास है अभी एक और मुख्यमंत्री केसी आर्स थे शायद में नाम बोलिया उन्होंने कहा बोले मेरे पास भी नहीं है उन्होंने खुद कहा तीन चार दिन पहले बोले मैं आत्मत्या करनूं क्या मेरे को डिटेंशन सेंटर में बेजोगे क्या देश के अधिकतर मुख्यमंत्रियों के पास भी नहीं मिलने वाला ये वाला बिर्ट सेटिफिकेट अब ये आसाम में जो अनर्सी हुआ बहुती दर्दनाक हुआ मैं केवल चार उधारन आपके सामने रखना चाहता हूँ ये दिखाने के लिए एक शक्स हैं दुलाल चंदर पॉल बंगाली हिंदू हैं 65 साल में हैं 65 साल के हैं इनको 11 अक्टूबर 2017 को असाम के रहने वाले हैं मूलता असाम के रहने वाले हैं इनको इनके पास कागज नहीं थे और कागज ना होते हुए इनको दो साल पहले डिटेंशन सेंटर में भेज दिया 11 October 2017 को इनको डिटेंशन सेंटर में भेज धिया दो साल में इतनी बुरी हालत हो इनकी डिटेंशन सेंटर में अभी 13 October 2019 को इनकी मौत हो गई डिटेंशन सेंटर में एक है छबिंद्र शर्मा Flight Lieutenant थे Air Force में 38 साल इनोंने Air Force में सेवा कि देश की इनका पूरे के पूरे परिवार का लिस्ट से नाम बहार है 28 फरवरी 2018 को ये फ्लाइट लेफ्टिनेंट के तौर पे रिटायर हुए और 30 जुलाई 2018 को जो लिस्ट निकली citizens की उस लिस्ट में इनका नाम नहीं था इनके पूरे के पूरे परिवार का नाम लिस्ट से गायब था सनाउल्ला खान 32 साल तक इन्होंने आर्मी में काम किया और इनके पूरे परिवार को सनाउल्ला खान उनकी पत्नी और तीन बच्चे पांचों को विदेशी करार दे दिया गया इन्होंने जम्मू कश्मीर में काम किया है, नौर्थीस्ट में काम किया, काउंटर इंसर्जनसी और काम किया, वो रिटायर्मेंट के बाद बॉर्डर पुलिस में काम कर रहे थे। बताओ कैसे साबित करें हम इस देश के नागरे के एक है नरेश कोच नरेश कोच वहां पे एक कोच ट्राइब है आसाम के अंदर मतलब यह तो सवाल ही नहीं उठता कि बांगलादेशी थे वहां कोच ट्राइब के थे इनका बेटा और इनका भाई उनको सिटिजन लिस्ट में नाम था इनका नाम सिटिजन लिस्ट के अंदर नहीं था इनकी भी मौत होगे डिटेंशन सेंटर के अंदर ही रतन चंडर विश्वास घलित हिंदू हैं इनका एक वीडियो आया था जिसमें डिटेंशन सेंटर के अंदर यह बैड़ से इनको बांध रखा यह जटी क्लास तक पड़े हुए हैं इनके पिता जी का नाम 1966 वोटर लिस्ट में उसके बावजूद इनको नहीं माना जैसे हम नोने का वोटर लिस्ट नहीं मानी जाएगी ga 66 की वोटर लिस्ट में पिता जी का नाम है लेकिन इन को नागरिक माना गया इनके पिदा जी के नाम पे जमीन है दो साल दो साल से ये दो साल पांच महीने से डिटेंशन सेंटर में है तो 19 लाख लोगों को फरजी तोर पे असाम के अंदर डिटेंशन सेंटर में डाला हुआ है 19 लाख लोगों को नागरिक नहीं है ऐसा करार दिया गया है जिस प्रदेश और बिहार से आएवे 40 लाख लोग हैं अब ये सारे लोग अपने गाउं में जाके कागस बनवाने जाएंगे और कौन कागस बना के देगा अब मैं अपने गाउं में कागस बनवाने जाओं कौन पहले जमाने में कहां अस्पताल में तो मैं भी घर में पैदा की विधान सभाओं ने प्रस्ताव पारित करके कहा है कि NPR और NRC लागू नहीं होना चाहिए, यह कोई छोटी बात नहीं है, 11 राज्य मतलब लगबग आधे भारत वर्ष ने कह दिया कि NPR और NRC लागू नहीं होना चाहिए, मध्यपरदेश, राजस्थान, वेस्ट वेंगॉ कि प्रस्ताव पारित कर दिये की यह कानून पास नहीं होना, यह लागू नहीं होना चाहिए, तो मेरी भी केंद्र सरकार से हाज जोड के विंती है कि इस पूरे NPR को और NRC को विड्रॉ किया जाए और किसी भी हालत में इसको लागू नहीं किया जाए तो मान्य मंत्री जी द्वारा जो प्रस्ताव रखा गया था उस प्रस्ताव का मैं पूरी तरह से समर्थिन करता हूँ